हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rohini classes में। तो आज हम क्लास इलेवेंथ की पॉलिटिकल साइंस का CHAPTER-2 का अगला पार्ट देखने जा रहे हैं। इसके प्रीवियस पार्ट में हमने जो है तीन मूल अधिकारों को पढ़ चुके हैं हम लोग, ठीक है। जो है समानता के अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और शोषण के विरुद्ध के अधिकार जो है हम देख चुके हैं। और आज हम बात करेंगे चौथे नंबर के मूल अधिकार के बारे में, यानी कि धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, यानी कि right to freedom of religion, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन में शो हो रहा होगा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। सबसे पहले इसके अनुच्छेद जान लीजिए। ये जो है हमारे मूल अधिकार में अनुच्छेद पच्चीस से लेके अट्ठाईस तक है, ठीक है। सबसे पहले हम इनको देख लेते हैं, फिर हम इनकी डिटेलिंग करेंगे, ठीक है। सबसे पहला मूल अधिकार है यानी कि धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में पच्चीसवां मूल अधिकार यानी कि आर्टिकल पच्चीस में जो है आस्था और प्रार्थना की आज़ादी, यानी कि अंतःकरण की और धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता, यानी कि आपकी जो अंतरात्मा कहती है उस धर्म को अबाध रूप से मानने, उस टाइप का जो है आचरण करने और उसका प्रचार करने की स्वतंत्रता आपको प्रदान है। तो ये किस में है? आर्टिकल पच्चीस में। और यही मैं अगर बात करूं आर्टिकल छब्बीस के बारे में, तो आर्टिकल छब्बीस में है धार्मिक मामलों में प्रबंधन, यानी कि धार्मिक कार्यों में प्रबंधन की स्वतंत्रता। आर्टिकल सत्ताईस में किसी विशिष्ट धर्म की अभिवृद्धि के लिए कर अदायगी की स्वतंत्रता, यानी कि किसी धर्म को अभिवृद्धि के लिए कर नहीं देने की स्वतंत्रता, ठीक है। आर्टिकल अट्ठाईस में है कुछ शिक्षा संस्थानों में धार्मिक शिक्षा या उपासना में उपस्थित होने की स्वतंत्रता। अब आइए इसकी डिटेलिंग करते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर मैं आपको बात बात बताऊं, उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत हमारे भारत में जो है पंथ निरपेक्ष शब्द डाला गया, ठीक है। हमारी प्रस्तावना में भी पंथ निरपेक्ष है ना, तो वो उसमें जो है डाला गया है। और इसका अर्थ ये है कि राज्य जो है, राज्य का कोई धर्म नहीं होता, यानी कि राज्य धार्मिक आधारों पर नागरिक के साथ भेदभाव नहीं करना क्या करता, यानी कि पूरी तरीके से ना राज्य जो होता है वो धर्म के प्रति उदासीन है, ठीक है। संविधान के अनुसार कानून, नियम और जो है ना विनिमय, ये सभी जो है सभी धर्मों पे लागू होते हैं। भारत में कोई भी व्यक्ति न केवल अपने धर्म का पालन कर सकता है, बल्कि उसे अपने धर्म का प्रचार करने की पूरी स्वतंत्रता है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अपने संविधान के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को ना अपने पसंद के धर्म का पालन करने का अधिकार है और इस स्वतंत्रता को लोकतंत्र का प्रतीक माना जाता है। और इतिहास गवाह है कि दुनिया के अनेक देशों के शासकों और राजाओं ने ना अपने अपने देश की जनता को धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार नहीं दिया है, ठीक है।
शासकों से अलग धर्म को मानने वाले लोगों को या तो मार डाला गया या तो विवश किया गया कि वे जो है शासकों द्वारा मान्य धर्म को स्वीकार कर ले। अतः लोकतंत्र में अपनी इच्छा के अनुसार ना धर्म पालन करने की स्वतंत्रता को हमेशा एक बुनियादी सिद्धांत के रूप में स्वीकार किया गया। अब देखिए, अगर मैं बात करूँ अनुच्छेद पच्चीस की, यानी कि आर्टिकल पच्चीस की बात करूं तो इसमें मैंने बताया आपको अंतःकरण की स्वतंत्रता, यानी कि अंतःकरण के अनुसार। तो अंतःकरण का मतलब क्या है ये भी आप सम, आपको समझ में आना चाहिए ना। यानी कि किसी भी व्यक्ति को भगवान, आराध्य या फिर उसके रूपों के साथ अपने ढंग से अपने संबंध को जो है बनाने की आंतरिक स्वतंत्रता। धर्म को मानने का अधिकार, यानी कि अपने धार्मिक विश्वासों और आस्था की सार्वजनिक और बिना भय की घोषणा करने का अधिकार। आचरण का अधिकार भी इसमें सम्मिलित है। धार्मिक पूजा, कर्मकांड, परंपरा, कर्तव्यों का पालन करना, समारोह करना और अपनी आस्था और विचार के प्रदर्शन की स्वतंत्रता। धर्म के प्रसार का अधिकार भी है, ठीक है, अपनी धार्मिक आस्थाओं का प्रचार प्रसार करना, परंतु इनमें जो है किसी व्यक्ति को अपने धर्म में धर्मांतरित करने का अधिकार शामिल नहीं है, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। देखिए, समय समय पर ना सुप्रीम कोर्ट क्योंकि जो है मूल अधिकारों का संरक्षण करता है, ठीक है, तो समय समय पर सुप्रीम कोर्ट ने ना जो है मैं आपको कुछ चीज़ें बताती हूँ उसके आधारों पर निर्बंधन उचित ठहराया है। सबसे पहली बात कि लालच, कपट या जबरदस्ती धर्म परिवर्तन पर जो है प्रतिबंध है। दूसरी चीज़ गोवध यानी कि काउ स्लाटर, गोवध को इस्लाम की अनिवार्य प्रथा नहीं माना गया है। तीसरी चीज़, राज्य धर्म के आचरण से संबंधित लौकिक गतिविधियों का विनियमन कर सकता है, इसके संबंध में विधि के अनुरूप कार्यवाही की जा सकती है। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे आस्था और प्रार्थना की स्वतंत्रता। देखिए, भारत में ना प्रत्येक व्यक्ति को अपना धर्म चुनने, उसका पालन करने का अधिकार है। धार्मिक स्वतंत्रता में अंतःकरण की स्वतंत्रता भी तो समाहित है ना, जस जिसका अर्थ मैंने आपको अभी बताया। इसका अर्थ क्या है, कोई व्यक्ति किसी को धर्म को जो है चुन सकता है या निर्णय भी ले सकता है, वह किसी भी धर्म का पालन नहीं करेगा, ठीक है, यानी कि उसके ऊपर जोर जबरदस्ती नहीं कर सकते, ठीक है। धार्मिक स्वतंत्रता का यह भी अर्थ यह है कि सभी व्यक्तियों को अपने धर्म को अबाध रूप से मानने, उसके अनुसार आचरण करने, जो कि आर्टिकल पच्चीस है ये यही बता रहा है, ठीक है, प्रचार करने का समान हक रहेगा। लेकिन धार्मिक स्वतंत्रता पर ना कुछ प्रतिबंध भी है। लोक व्यवस्था, नैतिकता, स्वास्थ्य के आधार पर सरकार जो है धार्मिक स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगा सकती है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो है ना असीमित नहीं है, कुछ मामलों में जो है वो सीमित रखा गया है। देखिए, कुछ सामाजिक बुराइयों को ना दूर करने के लिए सरकार जो है धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप कर सकती है। उदाहरण के तौर पर अगर हम देखें सती प्रथा, एक से अधिक विवाह, मानव बलि जैसे ये जो कुप्रथाएं हैं ना, ये जो धर्म के आधार पर ये जो कुप्रथाएं फैली हुई थी, इन पर प्रतिबंध के लिए अनेक कदम उठाए गए हैं। कई ऐसे सामाजिक सुधार हुए हैं, ठीक है, कई ऐसी कुप्रथाएं थी जिनका जो है सामाजिक सुधार किया गया है और ऐसे प्रतिबंधों को धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में हस्तक्षेप नहीं माना जा सकता, ठीक है। धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार पर नियंत्रण लगाने से ना विभिन्न धर्म को मानने वाले और सरकार के बीच अक्सर ही तनावपूर्ण स्थितियां बनी होती हैं। आप क्या सोचते हो, जब जो है राजा राम मोहन राय, ईश्वरचंद्र विद्यासागर, दयानंद सरस्वती, ये जो हमारे समाज सुधारक थे, ये जो सती प्रथा हो गई, बहुविवाह प्रथा, ठीक है, ये सारी प्रथाओं को जो है ख़त्म करना क्या आसान बात थी? बिल्कुल आसान बात नहीं थी। अब जैसे जैसे लोग जो है ना अपने धर्म के कट्टर जो है समर्थक होते हैं, उसी चीज़ में ये चीज़ें इंक्लूड थी, तो बहुत आसान नहीं था उनके लिए, बहुत ज़्यादा संघर्ष करना पड़ा। तो जब भी किसी धार्मिक समुदाय के ना कुछ क्रियाकलापों पर सरकार नियंत्रण लगाती है तो उस समुदाय के लोग यह महसूस करते हैं कि उनके धर्म में हस्तक्षेप है, ठीक है। इसका एक अन्य कारण और भी हो सकता है, धार्मिक स्वतंत्रता राजनीतिक विवाद का विषय बन जाती है और संविधान ने सभी को अपने धर्म का प्रचार करने की स्वतंत्रता दी है। इसमें जो है लोगों को एक धर्म से दूसरे धर्म में परिवर्तन के लिए मानने के अधिकार भी शामिल है। अब देखिए, लेकिन कुछ लोग ना धर्म परिवर्तन का विरोध करते हैं। उनका मानना ये है कि धर्मांतरण भय या लालच के आधार पर कराए जाते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या प्रोविज़न किया है, लालच, कपट या फिर जबरदस्ती धर्म परिवर्तन पर प्रतिबंध लगाया गया है, ठीक है। तो संविधान भी ना जबरन धर्म परिवर्तन की इजाज़त नहीं देता है, ठीक है, और वह हमें ना केवल अपने धर्म के बारे में सूचनाएं प्रसारित करने का अधिकार देता है, जिससे हम दूसरों को अपने धर्म की ओर आकर्षित कर सकें। आगे क्या बात आती है, ये देखिए, सभी धर्मों की समानता, यानी कि विभिन्न, हमारे देश में देखिए अनेकता में एकता है। सभी धर्मों के लोग, चाहे हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, पारसी हो, इस्लाम हो, ठीक है, चाहे जिस भी धर्म के लोग हो, विभिन्न धर्मावलंबियों के होने के कारण भी हमारा देश में जो है एकता, अनेकता में भी एकता है, ठीक है। सरकार जो है विभिन्न धर्मों के साथ समानता का बर्ताव करे, इसका अर्थ ये भी है कि सरकार जो है ना किसी विशेष धर्म का पक्ष नहीं लेगी, यानी कि भारत का कोई राजकीय धर्म नहीं है। भारत के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, न्यायाधीश और अन्य किसी सार्वजनिक पद पर कार्य करने के लिए हमें किसी धर्म विशेष का सदस्य होना जरूरी नहीं है। समानता के आधार के अंतर्गत ना हमने देखा है कि जो है सभी नागरिक को इस बात की गारंटी दी गई है कि सरकारी नौकरियों में नियुक्त के संबंध में सरकार धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं करेगी। सरकार द्वारा संचालित शैक्षणिक संस्थान में न तो किसी धर्म का प्रचार किया जाएगा और ना ही कोई धार्मिक शिक्षा दी जाएगी और ना ही जो है उसमें प्रवेश के लिए किसी धर्म को वरीयता दी जाएगी, ठीक है।
और जो है इन प्रावधानों से ना धर्मनिरपेक्षता के जीवन को और बल मिलता है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो है ये जो धर्म है की स्वतंत्रता है ना, ये कोई भी अगर जो है शैक्षिक संस्थान है तो ये नहीं कहेगा कि हमारी जो है मुस्लिम संस्था है तो मुस्लिम लोगों को जो है प्रायोरिटी मिलेगी, नहीं, ऐसा नहीं है। सभी धर्मों के लोगों को समान रूप से जो है अधिकार प्राप्त है, ठीक है। आर्टिकल पच्चीस तो हम समझ गए कि अंतःकरण और जो है धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण करने और प्रचार करने की स्वतंत्रता है, ठीक है। और इसके बाद अगर हम बात करें आर्टिकल छब्बीस की, तो यानी कि धार्मिक कार्यों में प्रबंधन की स्वतंत्रता, यानी कि जो आर्टिकल छब्बीस है ना, इसके अनुसार प्रत्येक धार्मिक संप्रदाय और उसके किसी अनुभाग को निम्नलिखित अधिकार प्राप्त होंगे। यानी कि पहला अधिकार उसका ये होगा धार्मिक और मूर्त प्रयोजन के लिए संस्थाओं की स्थापना और पोषण का अधिकार। दूसरा, अपने धर्म विषयक कार्यों के प्रबंधन का अधिकार। तीसरा जो है ऐसी संपत्ति के विधि के अनुसार प्रशासन करने का अधिकार। यानी कि जो है ये अनुच्छेद पच्चीस जहां व्यक्तिगत अधिकारों की गारंटी देता है ना, वहीं जो ये आर्टिकल छब्बीस है वो धार्मिक संप्रदाय और उनके अनुभागों को अधिक अधिकार जो है प्रदान करता है। अगर मैं आपको अल, अलग शब्दों में बात करूँ तो सामूहिक धार्मिक रूप से जो है अधिकारों की रक्षा करता है, ठीक है। आगे बात करते हैं आर्टिकल सत्ताईस। आर्टिकल सत्ताईस क्या कहता है? धर्म की अभिवृद्धि के लिए करों की संदाय की स्वतंत्रता। इसका मतलब भी आप जान लीजिए। देखिए, किसी भी व्यक्ति को ना किसी विशिष्ट धर्म या धार्मिक संप्रदाय की अभिवृद्धि या फिर कह लीजिए उसको बढ़ाने, उसको पोषित करने में व्यय के लिए करों की संदाय हेतु बाध्य नहीं किया जाएगा। दूसरे शब्दों में अगर मैं आपको ये कहना चाहूँ कि राज्य जो है ना, राज्य कर के रूप में एकत्रित धन को किसी विशिष्ट धार्मिक उत्थान और उसके रख रखाव के लिए व्यय नहीं कर सकता। ये व्यवस्था जो है ना, राज्य को किसी धर्म का दूसरे के मुकाबले पक्ष लेने से रोकता है, ठीक है। इसका अर्थ सीधा सीधा ये हुआ कि करों का प्रयोग जो है, यानी कि टैक्सेस का प्रयोग जो है, सभी धर्मों के रख रखाव और उन्नति के लिए किया जा सकता है। यानी कि ये जो व्यवस्था है ना, केवल कर उगाही पर रोक लगाती है, ना कि शुल्क पर, ठीक है। ऐसा इसलिए है क्योंकि शुल्क लगाने का उद्देश्य जो होता है ना, वो धार्मिक संस्थानों पर धर्मनिरपेक्ष प्रशासन के पक्ष में नियंत्रण लगाना होता है ना। और इस तरह जो है तीर्थयात्रियों से शुल्क की उगाही की जाती है, ठीक है, ताकि उन्हें जो है कुछ विशेष सुविधाएं जो है सुरक्षा मुहैया किया करा जा सकें, ठीक है। कहने का मतलब ये है। आर्टिकल अट्ठाईस के बारे में अगर मैं बात करूं तो धार्मिक शिक्षा में उपस्थित होने की स्वतंत्रता, यानी कि जो आर्टिकल अट्ठाईस है ना, इसके अंतर्गत राज्य निधि से पूर्णतः पोषित किसी शिक्षा संस्थान में कोई धार्मिक शिक्षा न दी जाए। यानी कि ये व्यवस्था, हालांकि क्या है ना, आप जो है क्रिश्चियन स्कूल देखते होंगे, यह व्यवस्था जो है उन संस्थानों में लागू नहीं होती है जिसका प्रशासन या तो राज्य कर रहा हो लेकिन उसकी स्थापना किसी विन्यास या न्यास के अधीन हुई हो, यानी कि राज्य से मान्यता प्राप्त या फिर कह लीजिए राज्य निधि से सहायता पाने वाले शिक्षा संस्थानों में उपस्थित होने वाले किसी व्यक्ति को ऐसी संस्था में दी जाने वाली धार्मिक शिक्षा और उपासना में भाग लेने के लिए उसकी सहमति के बिना बाध्य नहीं किया जा सकता। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं। देखिए, बहुसंख्यक पर एक गंभीर उत्तरदायित्व है कि वे देखें कि अल्पसंख्यक सुरक्षित महसूस करें। ये कौन कह रहे हैं? सरदार हुकुम सिंह। केवल एक धर्मनिरपेक्ष शासन में ही अल्पसंख्यक सुरक्षित रहेंगे। उनके लिए राष्ट्रवादी होना लाभकारी है। बहुसंख्यकों को अपने राष्ट्रीय दृष्टिकोण का दिखावा नहीं करना चाहिए। उन्हें स्वयं को अल्पसंख्यकों की स्थिति में रखकर उनकी आशंकाओं को समझना चाहिए। सुरक्षा की सभी मांगें उसी आशंका पर आधारित हैं जो अल्पसंख्यकों के मन में अपनी भाषा, लिपि और नौकरियों के अवसर में संबंध में हैं। आगे बात करते हैं, किसी समुदाय को ना केवल धर्म के आधार पर नहीं बल्कि भाषा और संस्कृति के आधार पर भी अल्पसंख्यक माना जाता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखने की बात है। ठीक है, तो अल्पसंख्यक, देखिए अल्पसंख्यक जो है ना एक ऐसा समूह है जिसकी अपनी भाषा, धर्म होती है। ठीक है, देश का कर्तव्य होता है कि वो बहुसंख्यक के साथ साथ अल्पसंख्यकों की भी संस्कृति को बनाए रखे, बचाए रखे। ठीक है, देश के किसी एक भाग में या पूरे देश में जो है संख्या के आधार पर वे किसी अन्य समूहों से छोटा है, इसीलिए तो अल्पसंख्यक कह रहे हैं ना। और ऐसे अल्पसंख्यक समूहों को ना अपनी भाषा, लिपि, संस्कृति को सुरक्षित रखने और उसे विकसित करने का अधिकार प्राप्त है। भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यक ना अपने शिक्षण संस्थान खोल सकते हैं और ऐसा करके वे अपनी संस्कृति को सुरक्षित और विकसित कर सकते हैं। हम सब ने देख लिया है। ठीक है, शिक्षण संस्थानों को वित्तीय अनुदान देने के मामले में सरकार इस आधार पर भेदभाव नहीं करेगी कि उस शिक्षण संस्थान का प्रबंधन जो है किसी अल्पसंख्यक समुदाय के हाथ में है। ठीक है, यानी पे यानी कि यहाँ पे भी जो है राज्य को बाउंडेशन है, ठीक है, कि वो जो है धार्मिक आधार पर जो है किसी भी के साथ भेदभाव नहीं करेगी। तो चलिए यही समाप्त हो रहा है ये वीडियो, और अगले पार्ट में हम देखेंगे अगला मूल अधिकार। मैं एक अलग जो है मूल अधिकार लेके आऊँगी और हम जो है चार मूल अधिकार देख चुके हैं। तो कैसा लगा मेरा ये वीडियो जरूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जरूर कर लें और कमेंट बॉक्स में मेंशन जरूर करें अगर आपको कुछ थोड़ी बहुत चीज़ें नहीं समझ में आती है। गाइज वीडियो को शेयर भी कर दिया करिए। Thank you very much.